हेलो, नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताऊंगा बेरोज़गारी भत्ते के बारे में। तो इससे संबंधित एक news आ रही है कि 3500 रुपये बेरोज़गारी भत्ता कर दिया गया है, लेकिन ऐसी कोई भी बात नहीं है। जब तक गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन गवर्नमेंट की साइट के ऊपर नहीं आ जाए तब तक अखबार की news भी गलत है, या अन्य जहाँ से भी इस प्रकार की कोई सूचना मिल रही है तो वो गलत है। अभी तक कोई भी इस प्रकार की कोई घोषणा नहीं हुई है। जब तक गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन नहीं milega तब तक इसको आप सही नहीं माने। अब बेरोज़गारी भत्ता लेने के लिए योग्यता क्या क्या होनी चाहिए? सबसे पहले तो वो राजस्थान का निवासी हो, राजस्थान से बाहर का कोई निवासी है, मूल निवासी, तो उसको नहीं milega. योग्यता आपकी कम से कम स्नातक होनी चाहिए, यानी बीए, इससे ज़्यादा हो सकती है, कम नहीं होनी चाहिए। उम्र 21 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए और परिवार की वार्षिक आय 3 लाख से अधिक न हो और ना ही वो कहीं पर रोज़गार कर रहा हो। ये योग्यताएं हैं तो वो बेरोज़गारी भत्ते का form भर सकता है। अब इसमें डॉक्यूमेंट आपको क्या क्या तैयार करने हैं। सबसे पहले तो आधार कार्ड। आधार कार्ड के अंदर मोबाइल नंबर ऐड होना बहुत आवश्यक है, इसके बिना बेरोजगारी भत्ता form नहीं भरा जाएगा। पहली योग्यता यदि नहीं है ये तो आप form नहीं भर सकते। उसके बाद में भामाशाह, भामाशाह के अंदर बैंक अकाउंट लिंक होना ज़रूरी है और आपका मोबाइल नंबर भी उसके अंदर ज़रूरी है। उसके बाद में voter ID, ration card, driving licence, अन्य कोई भी डॉक्यूमेंट, एक डॉक्यूमेंट और लगेगा। इसमें से voter ID, ration card, driving licence, इसमें से कोई भी एक लगा सकते हो अन्य डॉक्यूमेंट के रूप में, पैन कार्ड भी लगा सकते हो। तो उनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट, ये ज़रूरी नहीं है कि सभी आपके पास होने ज़रूरी है, कोई भी एक लगा सकते हो। उसके बाद में आपका जो मोबाइल नंबर है वो स्थायी होना चाहिए, अस्थायी नंबर नहीं देना है क्योंकि उसमें ओटीपी आते हैं, एसएमएस आते हैं, तो उसके लिए आपको स्थायी नंबर देना है और वो नंबर किसी दूसरे की एसएसओ आईडी के अंदर नहीं होना चाहिए। आपकी एक स्थायी ईमेल आईडी होनी चाहिए और आपकी एक एसएसओ आईडी होनी चाहिए। एसएसओ आईडी यदि नहीं है तो आप इसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या ई मित्र के ऊपर जाकर आप संपर्क करें, वो बना देगा। उसके बाद में आपको लगेगा मूल निवास। इसके बाद में एसबीआई बैंक पासबुक होनी चाहिए, वो भी इस बात का ध्यान रखना है कि जीरो बैलेंस का अकाउंट, यानी जैसे प्रधानमंत्री जनधन योजना का अकाउंट है या अन्य किसी भी प्रकार का अकाउंट जो है वो नहीं होना चाहिए। सेविंग अकाउंट होना चाहिए और वो भी कम से कम जो एसबीआई का नियम है सेविंग अकाउंट में बचत खाता जो है 2000 रुपये रखने का, तो वो अकाउंट होना चाहिए। जीरो बैलेंस वाले अकाउंट के अंदर ये बेरोजगारी भत्ता नहीं आएगा।
बैंक अकाउंट जो है उस वो आधार कार्ड के साथ लिंक होना ज़रूरी है। यदि लिंक नहीं है तो सबसे पहले आधार कार्ड से बैंक खाता लिंक करवाएँ। उसके बाद में आपके पास दसवीं की मार्कशीट होनी चाहिए। self डिक्लेरेशन जो declaration form है ये क्या होता है यह भी मैं बता दूंगा, और income certificate आई इसके बारे में मैं बताऊंगा, और income certificate के ये इसके बारे में मैं बताऊंगा। तो ये दस्तावेज़ सारे के सारे होने चाहिए और एक फ़ोटो होनी चाहिए जो आपके जो सर्टिफिकेट है इसके अंदर, डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट इसके अंदर लगेगी। तो ये डॉक्यूमेंट सारे के सारे ओरिजिनल होने चाहिए। फ़ोटोकॉपी लगाओगे तो आपका जो बेरोज़गारी भत्ता form है वो रिजेक्ट हो जाएगा। अब मैं आपको भरना कैसे है, <clears throat> ये सभी यहाँ तक सारे के सारे लोग जो है पहुँच जाते हैं, लेकिन इसके आगे लोगों की दिक्कत आती है। तो वो दिक्कत जो है मैं सो आपको बताऊंगा कौन कौन सी आती है। सबसे पहले तो इसके अंदर दे रखा है मूल निवास। तो मूल निवास से आपको ओरिजिनल स्कैन करना है और मूल निवास का जो नंबर है क्रमांक वो इस यूनिक नंबर के अंदर डाल देना है और कितनी तारीख को वो मूल निवास जारी हुआ था वो इश्यू डेट में डालना है और उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है pdf फाइल में। pdf फाइल जो है वो एक एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यदि एक एम बी से ज़्यादा है तो वो अपलोड नहीं होगी। उसके बाद में अपलोड कर देना है एक एक डॉक्यूमेंट। इसके बाद में आपको ग्रेजुएशन डिग्री यानी बीए है या इससे ज़्यादा ही वो डिग्री यहाँ पर बी बीए की डिग्री यहाँ पे लगानी है, फाइनल ईयर की लेनी है, लास्ट ईयर की ओरिजिनल स्कैन करनी है। तो इसमें हमेशा ध्यान रखें कि यहाँ पर रोल नंबर नहीं डालने, यूनिक नंबर के अंदर रोल नंबर नहीं आते, मार्कशीट के ऊपर नंबर आते हैं ऊपर की साइड में डॉक्यूमेंट नंबर वो डालने होते हैं, रोल नंबर नहीं डालना है, हमेशा ध्यान रखें इस बात का। और उसके मार्कशीट के नीचे नीचे डेट होती है, वो डेट यहाँ पे डालनी है, ठीक है। और आगे pdf फाइल में स्कैन करो और अपलोड कर दो। फिर दसवीं की मार्कशीट, दसवीं की मार्कशीट का यहाँ रोल नंबर नहीं डालना है, उसका भी ऊपर ही ऊपर मोटे अक्षरों में क्रमांक नंबर होता है मार्कशीट का, वो डालना है और आगे डेट डालनी है, नीचे नीचे मार्कशीट के मिलेगी और अपलोड कर देना है। फिर नीचे आपको self declaration form है, ये यहाँ पर देखिए ऊपर ही ऊपर लाइन लिखी हुई है self declaration form, तो ये इसके आगे pdf का ऑप्शन दे रखा है, इसको आप खोलोगे तो मैं डायरेक्ट खोल के दिखा देता हूँ आपको।
इसको खोलोगे तो ये form भरना है। आई के आगे जो form भर रहा है उसका नाम लिखना है, फिर उस नीचे वाली लाइन में उसके बाप का नाम लिखना है, यानी जो बेरोजगार का भत्ता का form भर रहा है उसके बाप का नाम आ जाएगा। फिर उसके यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी जो form भर रहा है। यहाँ पे उसका एड्रेस आ जाएगा, पूरा एड्रेस लिखना है, गांव का नाम, तहसील का नाम और वार्ड नंबर वगैरह जो है वो लिख देना, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा। ठीक है, इतना आने के बाद यहाँ पर उसकी फ़ोटो लगेगी और फ़ोटो को अटेस्टेड कर देना है, तिरछी तिरछा अटेस्ट, यानी आधा फ़ोटो पे साइन होना चाहिए, आधा नीचे, और एक सिग्नेचर यहाँ पे भी होने चाहिए और वो भी डेट के साथ। यहाँ पे डेट लगा देनी है सिग्नेचर के नीचे, और एक डेट यहाँ नीचे लिख लगा देना इस साइड में, ताकि आपको कोई रिजेक्ट होने का कोई चांस ना हो। तो ये डिक्लेरेशन form हो गया। इसके बाद में income certificate आई, तो इसको मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो आप। डायरेक्ट सेव कर लेता हूँ पहले इसको और ओपन कर लेता हूँ। फिर ये मैं डिस्क्रिप्शन में भी नीचे डाल दूँगा, ये form डाउनलोड कर सकते हो। ये आई है। तो इस form को बहुत सारे मेरे पास फ़ोन आए हैं, कॉल आए हैं, या बहुत सारे एसएमएस भी आ रहे हैं कि ये कैसे भरा जाएगा। तो सबसे मोटा मोटी दिक्कत यही आ रही है लोगों की। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि आय प्रमाण पत्र जिसका आप बेरोजगारी भत्ता form भर रहे हो, यानी जिस व्यक्ति का बेरोजगारी भत्ता form भर रहे हो उसी का आय प्रमाण पत्र बनेगा। प्रार्थी के नाम की जगह उसी का ही आएगा नाम, जिसका जैसे मान लो आप राम नाम का कोई form भर रहे हो, बेरोजगार है राम है, तो उसका भर रहे हो तो यहाँ पे राम नाम से ही आय भरा जाएगा। ठीक है, उसके पिता का नाम, यहाँ पे उस बेरोजगार वाले की फ़ोटो लगानी है, और जो उत्तरदायी व्यक्ति यानी किसी सरपंच से हैं या व्याख्याता से या Notary से किसी से भी उसको अटेस्टेड करवाना है, स्थापित फ़ोटो प्रति लगानी है फ़ोटो को। यहाँ पे उसका मूल एड्रेस लिखना है और यही नीचे एड्रेस लिख देना स्थायी में। यहाँ पे उसके गांव का नाम लिखना है जहाँ का मूल निवासी है, उसकी तहसील का नाम लिखना है, आगे यहाँ पे उसका ज़िला लिखना है, और डेट ऑफ बर्थ जो दसवीं की मार्कशीट के अंदर दी गई है वही डेट ऑफ बर्थ डालनी है। एक बात हमेशा भी ध्यान रखें कि डेट ऑफ बर्थ जो है दसवीं की मार्कशीट के अनुसार ही आपके आधार कार्ड में होनी चाहिए, भामाशाह में होनी चाहिए और बैंक के अंदर होनी चाहिए। जहाँ पर भी आपके जो डॉक्यूमेंट हैं वो सब में एक डेट ऑफ बर्थ होगी तो ही आपका पेमेंट आएगा। जन्म स्थान जहाँ पे उसने जन्म लिया है वो लिखना है। ये जन्म स्थान है, मान लो कि आ, किसी हॉस्पिटल में जन्म हुआ है, उसका वहीं का एड्रेस दे दिया तो वहीं का ही लिखना है। ये ज़रूरी नहीं कि जन्म स्थान ही आपका मूल निवासी हो। ठीक है, मूल निवास कहीं और का भी हो सकता है। तो जन्म स्थान जो है वो जहाँ पे जन्म हुआ है वो लिखना है।
यहाँ पे उम्र डाल दो डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से। यहाँ पे लिंग मेल है female जो है वो डाल देना, विवाहित है विवाहित जो भी है वो डाल देना। यहाँ पे धर्म डालना है, यहाँ पे जाति डालनी है कौन सी है। जैसे कि मान लो कि आ, जो जाति जैसे नाई है, कोई अन्य कोई किसी भी प्रकार की जो जाति है मैन, वो डालनी है। जाति के अंदर उपजाति जो होती है, जैसे कि आ, अपने बोलते हैं कि गोत, फिर उस वो जो होती है ना वो उपजाति होती है। तो आ, इस जाति के अंदर कोई अन्य उपजाति आ रही है तो वो आगे डाल दो, बाकी कोई उपजाति डालना कोई अनिवार्य नहीं है, इसको छोड़ देना। फिर नीचे पूछ रखा है आठ नंबर में क्या आप मूल निवासी हो, तो इसमें हाँ ही करोगे तो ही बेरोजगारी भत्ता आएगा। राजस्थान का मूल निवासी नहीं है, नहीं में टिक मारते ही आपका form रिजेक्ट हो जाएगा। आयकरदाता, आयकरदाता के अंदर हाँ हो नहीं होना चाहिए, यदि हाँ कर दोगे तो आपका form रिजेक्ट हो जाएगा। इसमें नहीं करना है कि आप टैक्स नहीं दे रहे हो क्योंकि आपके आय नहीं है। फिर नीचे मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। और यहाँ पे यदि पैन कार्ड बना है तो पैन कार्ड नंबर डाल दो। और टिन नंबर वगैरह आपके पास कहाँ से आएंगे, टिन नंबर वाले हो जाते हैं तो बेरोज़गार होते ही नहीं, इसको छोड़ देना है। तेरह नंबर कॉलम में सबसे पहले डालना है एक नंबर क्रम संख्या में, और सदस्य का नाम जो जिसका form भर रहे हो, जो बेरोजगार है उसी का डाल देना, ठीक है। उसकी उम्र कितनी है, संबंध मुखिया से क्या है, यानी जो मुखिया है स्वयं लिखना है इसके अंदर, ठीक है। जो कि जिस क्योंकि आज जिसकी फ़ोटो लगा रहे हो उसी का जो संबंध तो किसी के साथ है ही नहीं यहाँ, यानी जिस जो जिस आदमी की फ़ोटो लगाते हैं उसी का संबंध यहाँ लिखा जाता है, तो यहाँ पर स्वयं लिख देना। आय, आय के अंदर आप लिखना है नहीं, यानी आय या व्यवसाय, तो यहाँ पर बेरोजगार लिख देना, या शिक्षित बेरोजगार लिखना है नाम, या तो शिक्षित बेरोजगार कर सकते हो या बेरोजगार लिख दो। आय के अंदर नील लिख दो, नील या जीरो यहाँ पे, ठीक है, या कुछ भी नहीं, कोई भी आपको जो पसंद आए वो चीज़ आप लिख दो। यहाँ पे ध्यान रखना है शिक्षित बेरोजगार लिखना है। दो नंबर में यहाँ पे क्रम संख्या के अंदर दो नंबर डालो और फिर उसके सदस्य की जगह उसके बाप का नाम लिख दो। बाप नहीं है तो उसकी माँ का नाम लिख दो, माँ माँ नहीं है, माँ बाप नहीं है तो उसके गार्जियन का नाम लिख दो, ठीक है। और फिर उसकी उम्र कितनी है, संबंध है मुखिया से, यानी ऊपर जिसकी फ़ोटो लगा रखी है उसके साथ संबंध क्या है, जैसे पिता है, माँ है या अन्य कोई चाचा ताऊ जो भी है, गार्जियन है, तो वो यहाँ पर लिख देना है। आय यहाँ पर लिखना है, जैसे आय का साधन क्या है, जैसे कृषि हो गया वो लिख दिया, या पेंशन हो गई, कृषि प्लस पेंशन, कोई बूढ़ा है तो उसकी पेंशन आ रही है मान लो वृद्धावस्था, तो कृषि प्लस पेंशन दो कॉलम डाल दो यहाँ पे, और आगे उसकी आय लिख दो जितनी भी है, तीस चालीस हज़ार पचास हज़ार साठ हज़ार जो भी है वो यहाँ पे लिख दो। आय जो है वो तीन लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तीन लाख से कम है तो ही berojgar bhatta आएगा। तीन नंबर पे और किसी सदस्य का नाम लिख दो, जैसे माँ का लिख दिया या अन्य कोई परिवार में उसके है राशन कार्ड में वो लिख दो, सदस्य का नाम लिख दो, फिर उम्र लिख दो, फिर उसके मुखिया से क्या संबंध है, यानी ऊपर वाला जो लड़का है या लड़की जो बेरोजगारी form भर रही है उससे क्या संबंध है वो लिखना है। और आय यदि जैसे मान लो वृद्धावस्था पेंशन उसके बाप की भी आ रही है, माँ की भी आ रही है, तो दोनों की पेंशन पेंशन इस प्लस कृषि करके, और ऊपर जैसे मान लो कि बीस हज़ार एक के बन रहे हैं, बीस हज़ार एक के दोनों को अलग अलग डाल के साढ़े हज़ार रुपये वैसे हो जाएंगे। अन्य कोई किराए से कोई ब्याज ब्याज वगैरह जो कुछ आ रहा है तो यहाँ पे डाल दो, नहीं तो नील लिख दो। यहाँ पेंशन का नाम दे रखा है, इस बात का ध्यान रखें भी, ठीक है ना। तो पेंशन से यदि आय आ रही है तो यहाँ पर पेंशन पे टिक मार्क करके और यहाँ पे पेंशन से जितनी भी आय आ रही है उसको लिख देना है। गलत डालोगे तो गवर्नमेंट को अच्छी प्रकार से मालूम है कि भामाशाह के अंदर पेंशन आ रही है, तो यहाँ पे एकदम बिल्कुल सही सही form भरना है। तीन लाख तक आपकी आय जा रही है तो कोई दिक्कत नहीं, जाने दो उसको। कितनी तारीख को जिस दिन form अप्लाई कर रहे हो वो डेट डाल दें, स्थान है आपके गांव का नाम डाल दें, और यहाँ पे हस्ताक्षर करने हैं जो form भर रहा है उसी के हस्ताक्षर, जिसकी फ़ोटो लगी है उसी के हस्ताक्षर होंगे, जो आदमी बेरोजगार है उसी के हस्ताक्षर होंगे। यानी कुछ लोग बहुत सारे सवाल करते हैं कि साइन किसके होंगे, तो भी सीधा सा रूल है, जिसके फ़ोटो लगोगे लगाओगे या जिसका आवेदन करोगे प्रार्थी, हमेशा ही हर form का ये नियम होता है कि जहाँ जो आदमी प्रार्थी होता है उसी का ही यहाँ पे हस्ताक्षर होता है अंत में, क्योंकि वही अप्रूव करता होता है। ठीक है, ये form हो गया आई। अब आपका नंबर आता है form नंबर के। ठीक है, तो ये के यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करके मैं दिखा देता हूँ, डायरेक्ट आपके सामने स्क्रीन के ऊपर चल रहा है सारा। तो इसको ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या करना है, के के अंदर दो उत्तरदायी व्यक्ति के हस्ताक्षर करवाने, जैसे मान लो कोई सरपंच हो गया, व्याख्याता हो गया, स्कूल हेडमास्टर हो गया, Notary करता हो गया, कोई औषधालय के अंदर डॉक्टर बैठा है तो वो हो गया, या कोई अन्य सरकारी हॉस्पिटल में है तो वो हो गया, किसी की भी करवा सकते हो, लेकिन उसकी सील होनी ज़रूरी है। इसको भरना कैसे वो बता देता हूँ।
मैं के अंदर जो आदमी भर रहा है उसका नाम आएगा। जैसे कोई डॉक्टर से करवा रहे हो तो उसका नाम आ जाएगा यहाँ पे, उसके बाप का नाम आ जाएगा जो डॉक्टर वगैरह है, फिर उसका एड्रेस आ जाएगा कहाँ का वो निवासी है, उसके विभाग का नाम आ जाएगा, जैसे कोई चिकित्सा विभाग हो गया, ठीक है, या सर हॉस्पिटल वगैरह उसका नाम है वो आ जाएगा, चिकित्सा विभाग हो जाएगा। पद डॉक्टर की पोस्ट पर है या कोई सर्जिकल है या जो भी उसका पद है वो आ जाएगा। अब यहाँ पे प्रार्थी या प्रार्थिया के अंदर जो berojgar bhatta form भर रहा है उसका नाम लिखना है, उसके बाप का नाम लिखना है और उसका एड्रेस लिखना है जो बेरोजगार है, जो form भर रहा है। और वार्षिक आय जो आपने form नंबर आई के अंदर टोटल कितनी हुई वो बता देता हूँ, दोबारा से लेकर चलता हूँ आपको वहीं पे। देखिए यहाँ पे जो आई के अंदर आपने आई लिखी, जैसे मान लो कि यहाँ पे आपने उदाहरण दे रहा हूँ, जैसे मान लो दस हज़ार हो गई कृषि से, दस हज़ार यहाँ पर हो गई, बीस यहाँ पर तो आएगी नहीं ना, क्योंकि यहाँ पर जो berojgar bhatta बेरोजगार है तो उसकी नील आएगी। तो यहाँ पे आपने मान लो कि किसी की दस डाल दी, यहाँ पे दस डाल दी, यहाँ पे पंद्रह डाल दी, तो कितनी होगी टोटल पैंतीस हो गई। तो जो के वाला जो form भर रहे हो, ठीक है, के वाला जो form भर रहे हो यहाँ पे पैंतीस हज़ार टोटल लिखनी है। फिर उत्तरदायी व्यक्ति के हस्ताक्षर, यानी डॉक्टर से भरवा रहे हो form तो डॉक्टर के हस्ताक्षर करवाने, उसकी सील लगवानी है और यहाँ पे उसका नाम लिखना है, कितनी तारीख को वो साइन कर रहा है और कौन सी जगह पर वो पद के ऊपर विराजमान है, तो वो यहाँ पर लिखना है। और सबसे बढ़िया ये भी है, यहाँ पे इसमें ऑप्शन दे नहीं रखा, अपने पेन से मोबाइल नंबर नाम लिख करके जिस जिससे हस्ताक्षर करवा रहे हो उसका मोबाइल नंबर डाल दें, ताकि रोज़गार कार्यालय से कॉल करके कोई पूछे तो वो उसको वेरीफाई हो जाए या गुंजाइश जो शक की गुंजाइश है वो ख़त्म हो जाए। इसी प्रकार से दूसरे गवाह के हस्ताक्षर करवाने जो मैंने ऊपर बताया, उसी प्रकार से यहाँ दूसरे से करवाने, एक ही आदमी से नहीं करवाना, इस बात का ध्यान रखना। जैसे एक किसी सरपंच से करवा लिया, ये देखो ये नीचे दे रखे हैं, इसमें फ़ोटो जो जो है वो स्टेपल वगैरह नहीं करनी है। यहाँ पे देखो ये सारे के सारे दे रखे हैं, किसी से भी करवा सकते हो जिनसे नोट में दिए हुए हैं, लेकिन याद ये रखना है कि इन दो, इनमें से कोई भी दो व्यक्तियों के अलग अलग करवाने। जैसे मान लो एक ग्राम सेवक से करवा लिया, एक सरपंच से करवा लिया, या एक हेडमास्टर से करवा लिया, एक बीडीओ से करवा लिया, किसी से भी दो अलग अलग होने चाहिए। तो ये हो गया form आपका के। अब के होने के बाद में टोटल अपलोड कर दो और सबमिट कर दो, आपका berojgar bhatta जो है वो शुरू हो जाएगा। फिर भी यदि ये जो declaration form है, income आई है, के है, ये मैं सारा डिस्क्रिप्शन में नीचे डाल दूंगा, यहाँ से डाउनलोड कर लेना आप। और पहले ही ये सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो मैंने बताए हैं, वो सारे तैयार रखना ताकि, और सारे स्कैन कर लो पहले से ही। एक एम बी से नीचे सारा स्कैनिंग होना चाहिए, और क्योंकि एक साथ form पहले चालू कर दोगे, बाद में स्कैन करोगे, टाइम आउट हो जाएगा, साइट बंद हो जाएगी। तो सबसे बढ़िया यही है कि आप पहले सारी चीज़ तैयार कर लो और सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही स्कैन करने हैं। फिर से बोल रहा हूँ मैं, सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो ओरिजिनल ही स्कैन करने हैं। सूचना अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। हर प्रकार की जानकारी इसी प्रकार से आपको आगे भी प्राप्त होती रहेगी। धन्यवाद, thank you.
Good night Kunti.